So, Hey What's Up Guys, कैसा आप सबी? So, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Samsung के One UI 6.1 Update के बारे में और ये जो Update है वो आपको Samsung की S22 सीरीज के अंदर कब तक देखने को मिलेगा? हम लोग बात करेंगे Samsung S22, Samsung S22 Plus और S22 Ultra के बारे में तीनो ही स्मार्टफोन के अंदर आपको 6.1 का Update है वो जल्दी ही देखने को मिलेगा और इस Update के अंदर काफी सारे AI के नए फीचर्ज है वो आपको मिलेंगे तो उसके बारे में भी हलका सा बात करेंगे वीडियो में आगे तो वीडियो आप लोगों को ये पसंद आती है आप लोग वीडियो को लाइक कर सकतो चैनल पे अगर आप लोग पहली बार विजट कर रहो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर प्रेस कर लेना सबसे पहले इसी के बारे में बात कर लेते है कि 6.1 का जो अपटेट है वो इंडिया में आने वाला कब तक है तो सेमसंग का एक नया स्मार्टफोन है एक तो नहीं तीन एक साथ स्मार्टफोन है वो लाँच होने वाले है आज की डेट जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ 16 जैनवरी डेट है तो 17 जैनवरी को सेमसंग की S24 सिरीज है वो लाँच होने वाली है और उसी के अंदर आप लोगों को प्री इंस्टोल्ड One UI 6.1 का जो अपटेट है वो देखने को मिलेगा और यही सेम अपटेट है उसके बाद में आपको S23 सिरीज के अंदर और थोड़े ही दिनों के बाद में S22 सिरीज है उसके अंदर देखने को मिल जाएगा तो तीनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको अपटेट है वो एक साथ में देखने को मिलेगा एक साथ से मेरा मतलब है आप लोगों को वेट करना है February मन का January मन के अंदर तो अपटेट है वो नहीं आने वाला है Only January का सेकूरूटी Page level का जो अपटेट है वो ही आपको देखने को मिलेगा लेकिन 1Ui 6.1 का जो अपटेट है वो आपको February मन के अंदर गांफरम्ली देखने को मिल जाएगा आपको February मन के थैड वीक का वेट कर लेना है मतलब कि एप्रोक्स 20 फेवरेरी के वाज पास ये अपटेट है वो कभी भी S22 सीरीज के अंदर इंडिया में आपर रिलीस हो जाएगा और वहीं हम लोग बात करें कुछ नए फीचर्स के बार में तो एक काफी इंट्रेस्टिंग फीचर है वह आपर आने वाला है उसके मदद से क्या होगा आपने कोई भी एक फोटो है वो चाहिए इतनी आपर क्लिक की गई होगी तो आपको एक एक स्पेंड इमेज का ओप्शन मिलेगा एडिटर के अंदर गेलेक्सी एडिटर के अंदर और जैसे आप लोग एक स्पेंड इमेज वाले ओप्शन पे क्लिक कर दोगे न AI के थुरू जब आपने फोटो इतनी क्लिक की होगी न तो वो फोटो है वह आपर इतनी बड़ी आपर तयार हो जाएगी तो ये तो बस मैंने आपको एक्जांपल दिया है बाकी कल देखते हैं कल अबारी वीडियो आने वाली है और उसके बारे में आप लोगों को पता लग जाएगा आप लोगों को और कुछ जानना है इस अप्टेट के बारे में तो नीचे कमेंट कर देना बाकी अप्टेट की साइज जादा नहीं होगी 700 MB के एप्रोक्स आपको अप्टेट की टोटल साइज है वो देखने को मिलेगी तो मैं मिलता है आप लोगों से नेक्स वीडियो में जेहिंद वंदे मातरम